मेरे प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। अगर हमें हमारे जीवन में कामयाब होना है तो हम भाषा का सही उपयोग करना होगा। संवाद करते समय हाजिर दिमागी से करना होगा। जो व्यक्ति हाजिर दिमागी से बातचीत करता है वो प्रभावशाली और हर दिल अजीज़ होता है। आज आपको हाजिर दिमागी के ताल्लुक से एक वाक़या सुनाता हूँ। एक दिन अकबर बादशाह अपने शाही बाग में सैर को निकले। सुबह का समय था। बादशाह सलामत की तबीयत हशाश बशाश थी। कुछ दरबारी साथी भी साथ में थे। बाग में रंग बिरंगे फूलों, पेड़ों की शाखों पर बैठे पशु पक्षी मीठे रागनियों से परिसर को खुश कर रहे थे। मगर अचानक अकबर बादशाह को कानों में ऐसी आवाज़ आई जिससे उन्हें तकलीफ हुई। वो आवाज़ कौवे की काएँ काएँ की थी। बादशाह सलामत को वो आवाज़ नागवार गुजरी। बादशाह ने अपने दरबारियों से कहा कि क्या कोई बता सकता है कि आगरा में कितने कौवे हैं, मौजूद हैं? सब दरबारियों की सिट्टी गुल हो गई। इस प्रश्न का उत्तर असंभव है। परंतु बीरबल ने कहा कि जापना, मैं आपको कौवे की संख्या बता सकता हूँ। अकबर बादशाह को हैरानी हुई कि सबने अजीजी आजीजी का इजहार किया और बीरबल ने फौरी तौर पर जवाब देने की बात की। बादशाह सलामत ने बीरबल को कहा कि कौवों की गिनने पर संख्या कम हो जा, कम या ज़्यादा हुई तो आपको सज़ा हो सकती है। बीरबल ने कहा कि इस वक्त कौवों की संख्या तीस हजार दो सौ पचास है। आप कौवों की गिनती करवा लो। बादशाह सलामत, अगर कौवे कम हुए तो समझ लो कि कौवे आगरा से बाहर उनके रिश्तेदार के घर पे गए हुए हैं, और अगर कौवे की तादाद ज़्यादा हुई तो समझ लें कि बाहर के कौवे उनके रिश्तेदार उनसे मिलने आए। ये उत्तर सुनकर बादशाह सलामत खुश हुआ। ये बीरबल की हाजिर जवाबी का एक मिसाल थी।
तो आज हम हमारी हिंदी की पाठ्यपुस्तक सुगम भारती में से इकाई दूसरी में पाठ क्रमांक तीन खिचड़ी इस पाठ का अध्ययन करेंगे, जिसमें बीरबल की चतुराई, मानवता, न्याय बुद्धि की सीख समझाई गई है।